दोस्तों, आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको ये बात तो ज़रूर पता चलने वाली है कि अमेरिका अपने हथियारों को बेचने के लिए किस हद तक जा सकता है और अमेरिका कितने नीचे गिर सकता है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि आज अमेरिका के मेजर जनरल डेविड ए पिप्रेरियो की तरफ़ से भारत को अपना F-16 fighter jet ऑफर किया गया है। F-16 fighter jet को अमेरिका ने अब से 46 साल पहले बनाकर तैयार किया था। अमेरिका ने अपने F-16 fighter jet की फ़र्स्ट फ्लाई को 20 जनवरी 1974 में किया था और इस फ़र्स्ट फ्लाई के चार सालों बाद यानी कि 17 अगस्त 1978 से अमेरिका ने F-16 fighter jet को अपनी सेना में भी शामिल करना शुरू कर दिया था, जिससे आप ये बात तो समझ ही सकते हैं कि ये फाइटर जेट काफ़ी ज़्यादा पुराना फाइटर जेट है और इस फाइटर जेट के अंदर टेक्नोलॉजी भी काफ़ी ज़्यादा पुरानी लगी हुई है। हालाँकि समय समय पर अमेरिका ने अपने F-16 fighter jet में कुछ मॉडिफिकेशन किए हैं और इस समय इस फाइटर जेट की कंडीशन ऐसी है कि इस फाइटर जेट के अंदर और मॉडिफिकेशन नहीं किए जा सकते। इस फाइटर जेट के अंदर इस समय एडवांस सेंसर भी नहीं लगे हुए हैं और सेंसर ना लगे होने के कारण बहुत सी चीज़ों को ये फाइटर जेट लैक करता है, जैसे इस F-16 fighter jet के अंदर IRST sensor नहीं लगा हुआ है। IRST sensor का ये फ़ायदा होता है कि बिना रेडिएशन को छोड़े हम टारगेट का काफ़ी आसानी से पता लगा सकते हैं। लेकिन इन सब बातों को देखते हुए भी और भारत की ज़रूरत को देखते हुए भी अमेरिका की तरफ़ से अपने F-16 fighter jet भारत को ऑफर किए जा रहे हैं। क्योंकि अब कहीं ना कहीं अमेरिका को भी ये बात पता चल चुकी है कि आने वाले पाँच सालों तक तो भारत को रफाल फाइटर जेट बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि फ्रांस के पास बहुत से रफाल फाइटर जेट का ऑर्डर अभी पेंडिंग में पड़ा हुआ है और इस समय भारतीय वायुसेना को फाइटर जेट की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि भारतीय वायुसेना के पास फाइटर जेट की स्क्वाड्रन लगातार घटती जा रही है। और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर अमेरिका अपने F-16 fighter jet भारत को चिपकाना चाहता है। इस समय F-16 fighter jet के प्रोडक्शन को देखा जाए तो अमेरिका हर साल 48 F-16 fighter jet को बनाने में सक्षम है, लेकिन इस प्रोडक्शन को इस समय अमेरिका ने बिल्कुल आधा कर रखा है और F-16 fighter jet की जगह पर अमेरिका ने इस समय F-35 fighter jet के प्रोडक्शन को तेज कर रखा है। इस समय देखा जाए तो अमेरिका एक साल में केवल 24 ही F-16 fighter jet को बनाकर तैयार कर पा रहा है और इस समय अमेरिका के पास 128 F-16 fighter jet के ऑर्डर पेंडिंग में पड़े हुए हैं, जिससे यह बात तो साफ़ है कि अगर भारत आज भी F-16 fighter jet का ऑर्डर देता है तो ये फाइटर जेट तीन सालों तक तो हमको बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि ताइवान की तरफ़ से 2019 में अमेरिका को 8 बिलियन डॉलर खर्च कर कर छियासठ F-16 fighter jet का ऑर्डर दिया गया था। अमेरिका की तरफ़ से पहले इन फाइटर जेट की डिलीवरी ताइवान को की जाएगी और उसके बाद ही भारत का नंबर आ पाएगा।
और अगर भारत की तरफ से गलती से भी F16 fighter jet को खरीद लिया जाता है तो फिर हमारे तेजस मार्क वन और तेजस मार्क टू का प्रोग्राम पूरी तरीके से रुक जाएगा। अमेरिका पहले से ही हमको तेजस फाइटर जेट में लगाने के लिए इंजन नहीं दे रहा है और अब से चार पांच दिन पहले ही अमेरिका की तरफ से बोला गया था कि हम इसी महीने के अंत तक भारत को दो इंजन की सप्लाई कर देंगे और आने वाले छह महीने के अंदर अंदर भारत को हम और अधिक इंजनों की सप्लाई करेंगे। लेकिन अब अमेरिका की तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि हम भारत को इंजन की सप्लाई नवंबर के महीने तक ही कर पाएंगे। अमेरिका की इन सभी हरकतों को देखने के बाद ये बात तो पूरी तरीके से क्लियर हो चुकी है कि अमेरिका की तरफ से जानबूझकर भारत के स्वदेशी फाइटर जेट को लेट कराया जा रहा है ताकि अमेरिका अपने F16 fighter jet भारत को चिपका सके। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अभी भी ये सब देखते हुए भी अमेरिका के ऊपर भरोसा करना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.